Hello everyone, very good morning to all. Welcome to Success Tree. My name is Jaskaran Singh. तो पिछले कुछ दिनों में जैसे आपको पता ही होगा कि हमारी क्लासेस उस नहीं लगी थी, ठीक है, कुछ रीज़न की वजह से, ठीक है। तो ऑलमोस्ट मतलब एक वीक ही हो चुका है <laughs> हमारी क्लासेस ये कंटिन्यू नहीं रही। आई थिंक लास्ट वेडनेसडे पता नहीं लगी थी, पता नहीं नहीं लगी थी, मतलब ऑलमोस्ट एक हफ्ते के बाद अब हमारी क्लास लगने जा रही है और रेगुलर रहेगी, ठीक है। ओके, चलो आ, हमारा जो अब फोकस रहेगा उसकी बात करें तो जो मतलब लास्ट वीक में जो हमारी न्यूज़ मिस हुई है, ठीक है, जो हमारे पास बैकलॉग बना हुआ है, ऑल दो आप सभी ने मतलब पढ़ तो लिया होंगे लेकिन फिर भी कुछ कवर कर लेंगे, तो कि मुझे ऐसा हो जाए कि मैंने करवा दिया, आप सभी तक मैंने पहुंचा दी, ठीक है। तो जो बैकलॉग है हमारा वो कवर करेंगे, साथ के साथ जो हमारा चल रहा है वो हम कंटिन्यू करते रहेंगे और साथ हम वापस अपने ट्रैक पर वापस आ जाएंगे और वही चीज़ हम फिर से शुरुआत कर लेंगे, ठीक है जी। चलें तो आज की तारीख की बात करें, आज हमारे पास क्या है, 11 जनवरी, और आज के दिन की बात करें, आज हमारे दिन कौन सा है, वेंसडे, ठीक है। लेकिन जो करंट अफेयर होंगे वो आज के नहीं होंगे, ठीक है। जो हमारा बैकलॉग पड़ा है पहले वो खत्म कर लेना, ठीक है। जो करंट अफेयर होंगे वो आज, ये आज की तारीख की बात की गई है। चलिए सबसे पहले देखिए हमारे पास क्या है, British India Army memorial to be built in Glasgow city of Scotland. Scotland की एक सिटी है ग्लासगो, वहां पर एक मेमोरियल बनने जा रहा है। क्या बनने जा रहा है वहां पर? एक मेमोरियल बनने जा रहा है। जो वो मेमोरियल है सारा का सारा किसको डेडिकेट किया गया? जो इंडियन आर्मी थे, ठीक है, उनको डेडिकेट किया गया। या ऐसा बोलो कि जो ब्रिटिश के अंडर जी जो भी हमारे इंडियन थे जिन्होंने आर्मी में सर्व किया है और वर्ल्ड वॉर वन हो गई या वर्ल्ड वॉर टू, उन्होंने मतलब जिन्होंने जाके अपने सेक्रीफाइस दिए हैं, वो सिर्फ और सिर्फ इंडियंस की बात करें, क्योंकि इवन अगर बात करें कि वर्ल्ड वॉर वन की भी बात करें, वर्ल्ड वॉर टू की भी बात करें, दोनों ही टाइम यूके मतलब सॉरी इंडिया है जो वो किसके ब्रिटिश के ब्रिटिश राज के अंदर था, ठीक है। तो ब्रिटिश भी क्या करते थे, उनका भी मैक्सिमम क्या था, यही होता था कि जब भी कहीं लड़ाई हो रही है तो इंडियंस को भेज दो, तो इंडियंस को भेज दो ताकि मतलब इंडियन का अगर जो नुकसान भी हो रहा है इंडियंस का हो, मतलब ब्रिटिश वाले मतलब अपना सेफ रहें। तो ये उनका मैक्सिमम फोकस रहता था हर बार, ठीक है। तो जैसे वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू में भी बहुत सारे इंडियंस हैं जिनकी मतलब ये जो लड़ाई हुई थी, वॉर्स हुई थी, उनमें डेथ हुई थी, ठीक है। जैसे आपको याद होगा 1857 में जो रिवोल्ट हुआ था, उस रिवोल्ट में एक पॉइंट ये भी था कि इंडियंस जो है अपना मतलब ये समुंदर पार करके कहीं जाना नहीं चाहते, क्योंकि जो ब्रिटिश थे वो किसको आर्मी मैन को रिक्रूट कर रहे थे और उनको बाहर भेज रहे थे देश के बाहर लड़ाई करने के लिए। तो रिवोल्ट में एक पॉइंट ये भी था, अगर आप सभी को याद होगा, है ना, तो वही एक रीजन था, ठीक है, उनमें से एक पॉइंट ये भी था रिवोल्ट के स्टार्ट होने की वजह से। आ, अब जो ये मेमोरियल है, ठीक है, ये मेमोरियल जो इंडियन मैन थे ब्रिटिश राज के अंदर या ब्रिटिश आर्मी के अंदर जो इंडियन थे, जहां उनको ब्रिटिश इंडियन आर्मी बोला जाता था, ठीक है, उन सोल्जर्स को, उनके सेक्रीफाइस को ऑनर करने के लिए, उन्होंने जो सर्विस दी है उसके लिए स्कॉटलैंड में की सिटी कौन सी, ग्लासगो, वहां पर क्या बनने जा रहा है, ये मेमोरियल की अप्रूवल मिल चुकी है। वहां पर जो मेमोरियल है उसकी अप्रूवल मिल चुकी है। जो ये अप्रूवल दी है वो किसने दी है, अगर बात करें तो ग्लासगो की एक वहां की काउंसिल है, उसको क्या, सिटी काउंसिल ही है वैसे, ग्लासगो सिटी काउंसिल, उनके द्वारा ये अप्रूवल प्रोवाइड की गई है कि हम यहाँ पर मेमोरियल बनाएंगे, ठीक है। जो मतलब वहां पर एक और भी केवन ग्रूव आर्ट म्यूजियम है, उसके साथ ही ये बनेगा, ठीक है, ज़्यादा दूर नहीं है उससे। वैसे इतना हमें लैंडमार्क की जरूरत नहीं है, मतलब इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, क्यों, लेकिन केवन ग्रूव अगर आर्ट गैलरी की बात करें थोड़ी फेमस है, जिसकी वजह से मतलब ये बोला जा रहा है उसके पास ही नज़दीक ही ये कंस्ट्रक्ट होगी ये जो हमारा मेमोरियल है। अब इस मेमोरियल में एक चीज और बताई गई है कि जो इंडियंस थे हमारे, चार मिलियन इंडियंस थे जो, वो शहीद हुए हैं, या चालीस लाख बोल लो, चालीस लाख, चालीस लाख इंडियन है जो ब्रिटिश आर्मी के अंडर वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू में क्या हुए हैं, शहीद हुए हैं, इतने ज्यादा, ठीक है, जिसकी वजह से इस चीज पर फोकस किया है। अब यहां पर एक ना कंपनी का नाम भी आ रहा है, कंपनी का नाम है सच वो वाली कंप, वो कंपनी तो नहीं बोलूंगा, जिनके द्वारा ये इनिशिएटिव लिया जा रहा है, ठीक है, ये मेमोरियल तैयार करने का, ठीक है, उनकी बात कर रहा हूं। उनका नाम क्या है, colourful heritage multimedia project, colourful heritage multimedia project, जिनकी तरफ से ये मेमोरियल है उसको तैयार किया जाएगा। या फोर मिलियन इंडियन सोल्जर बोलो या चालीस लाख सोल्जर बोलो जो ब्रिटिश इंडियन आर्मी में थे, सिर्फ और सिर्फ इंडियंस की बात कर रहा हूं जो शहीद हुए हैं। World war one, world war two की बात करें, जिसमें वर्ल्ड वॉर वन की बात करें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, जो हमारी वो एंग्लो वॉर हुई थी, ठीक है, एंग्लो अफगान वॉर कहां पर लिखा हुआ है, लिखा हुआ है यहाँ पर, चलो एनीवे, जो एंग्लो अफगान वार हुई थी, ठीक है, उसके बाद अगर वर्ल्ड वार टू की बात करें तो वो ठीक है, तो उन दोनों में मतलब जो हमारे शहीद हुए। उसके बाद एक हमारे पास क्या आया था, अमर जवान ज्योति आ जाता है, ठीक है। अमर जवान ज्योति क्या है, जिसका नाम चेंज करके बाद में क्या कर दिया था, नेशनल वॉर मेमोरियल। और अमर जवान ज्योति क्या था, अमर जवान ज्योति में क्या था, एक ना मतलब फ्लेम होती है जो, ठीक है, फ्लेम को आ, कैसे बोलूंगा मैं, कि जो वॉर में जो शहीद हुए थे उन सभी को उन, उनके सिंबल को रिप्रेजेंट करने के लिए, उनकी शहीदी को रिप्रेजेंट करने के लिए एक जो फ्लेम, इंटरनल एटर्नल फ्लेम, ये भी बोला जाता एटर्नल फ्लेम, वो चलाई जाती है। मतलब ये फ्लेम जो कभी बुझती नहीं है, वो किस लिए? क्योंकि जो भी शहीद हुए उनको याद रखने के लिए, ठीक है। तो उसका नाम बाद में चेंज करके नेशनल वॉर मेमोरियल कर दिया गया था, ठीक है। अब अमर जवान ज्योति कब शुरू हुआ था? अमर जवान ज्योति की बात करें, जो इंडिया पाक की वार हुई थी, इंडिया पाक वॉर हुई थी कब? 1961 में, ठीक है। तो उसके बाद 1962 में ये चीज शुरुआत की गई, नो 71 सॉरी, बांग्लादेश के था 71 में था ना, तो हाँ, तो 1972 में जाके ये मतलब शुरुआत की गई थी किसकी? अमर ज्योति, अ, अ, अमर जो सॉरी अमर जवान ज्योति की, ठीक है, कि जितने भी हमारे शहीद हुए हैं उनको रिप्रेजेंट किया जाए, ठीक है। किसके द्वारा की गई थी? उस टाइम पे जो पीएम थे हमारे इंदिरा गांधी जी, उनके द्वारा शुरुआत इसकी चीज़ की शुरुआत की गई थी कि एक मतलब सिंबल बना दिया गया था कि हाँ हमारे कुछ लोग जो शहीद हुए हैं उनको मतलब श्रद्धांजलि देने के लिए, ठीक है। उन्नीस सौ चौदह से लेकर 1921 से किसकी बात कर रहा हूँ? एंग्लो अफगान वार की बात की बात कर, कर रहा हूँ, ठीक है। और वर्ल्ड वॉर टू में जर्मनी के अगेंस्ट आ जाएगा, ठीक है। नेशनल वॉर मेमोरियल की बात करें 2019 में उसको इनोग्रेट किया गया था, कहाँ पर? 400 मीटर फ्रॉम इंदिरा इंदिरा गेट, ठीक है, इंदिरा गेट, इंडिया गेट से थोड़ी सी दूर था, ठीक है। प्रपोजल इतनी देर पुराना था, इस चीज़ की हमारे लिए जरूरत नहीं। हाँ, जो पॉइंट हमारे लिए आएगा वो क्या है? फोर कंसेंट्रिक सर्कल, जो चार सर्कल जो माने जाते हैं, ठीक है, जो चार चक्कर माने जाते हैं, ठीक है, जिसमें काफी सारी चीजें, बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें आती हैं और इन पर क्वेश्चन भी बन सकता है, जैसे अमर चक्रा हो गया, ठीक है, रक्षा चक्रा हो गया, ठीक है, वीरता चक्र हो गया, एक त्यागा चक्र है, इस सारे की बात करें। जैसे अगर अमर चक्र की बात करें, अमर चक्र का मतलब क्या है कि मतलब इमोर्टल बन जाना, ठीक है, मतलब जो सदा याद रहे वो इमोर्टल हो जाएगा। उसके बाद रक्षा चक्र की बात करें, मतलब जो रक्षा मतलब हमारी रक्षा कर रहा है, प्रोटेक्शन होगी, ठीक है। उसके बाद एक हमारे पास कौन था? वीरता चक्र। वीरता चक्र मतलब जिन्होंने मतलब बहादुरी का काम किया है, ठीक है, व्हील ऑफ वेलर बोला जाता है, जिन्होंने बहादुरी का काम किया है, ठीक है। लास्ट हमारे पास कौन सा? हाँ, त्यागा चक्र, जिन्होंने सेक्रीफाइस दिया, ठीक है। ये सारियां वो चीजें वो चीजें आ गई, अमर चक्र, वीरता, त्यागा और रक्षक चक्र, ठीक है। ये पॉइंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। India to chair Asian Pacific Postal Union, क्या? एपीपीयू, एपीपीयू एक होती है यूपीयू। अब ये दो डिफरेंट डिफरेंट चीजें। पहले बात करते हैं APPU, Asian Pacific Postal Union, ठीक है। अब इसकी ना चेयर मिली है किसको? इंडिया को, एक साल के लिए। कब शुरू हुई थी? जनवरी 2023 में।
जनवरी 2023 में इंडिया को क्या मिली थी? इसकी चेयर मिली थी, ठीक है, कि इंडिया इस चीज को अब हेड करेगा एक साल के लिए, ठीक है। अब ये कब डिसाइड हुआ था? ये कब डिसाइड हुआ था? तो लास्ट टाइम जो एक समिट हुई थी अराउंड अगस्त के टाइम पीरियड में, कहां पर हुई थी? थाईलैंड बैंकॉक में, बैंकॉक थाईलैंड। वहां पर एक समिट हुई थी जहां पर यह डिसाइड किया गया था कि इंडिया को प्रेसिडेंसी मिलेगी या इंडिया चेयर करेगा एक साल के लिए किसको? एपीपीयू को, ठीक है। अब उसके बाद अगर मैं ये कहूं एपीपीयू का हेडक्वार्टर भी कहां है, तो वो भी हमारे पास क्या आ जाएगा? यहीं पर है। कहां पर? बैंकॉक थाईलैंड में। कहां पर? बैंकॉक थाईलैंड पे। और जो ये समिट हुई थी, कौन सी समिट थी? ये थर्टींथ समिट हुई थी जो हुई थी, थर्टींथ तेरहवीं समिट हुई थी जो हुई थी। अब इस समिट में एक नाम आ जाता है हमारे सामने, क्या नाम था? उन नाम क्यों आ जाता है? क्योंकि उनको क्या बना दिया गया, उनको मतलब जनरल सेक्रेटरी बना दिया गया एपीपीयू का। एपीपीयू का जनरल सेक्रेटरी बना दिया। क्यों? क्योंकि इंडिया के पास प्रेसिडेंसी है, क्यों इंडिया को पर्सन तो चाहिए ना। तो किसकी बात कर रहा हूं? डॉक्टर विनय प्रकाश सिंह की बात कर रहा हूं। डॉक्टर विनय प्रकाश सिंह की बात कर रहा हूं, जो मेंबर रह चुके हैं किसके? पोस्टल सर्विस बोर्ड के मेंबर रह चुके हैं। उनको अब क्या बना दिया? जनरल सेक्रेटरी बना दिया किसका? यूनियन का। कितने सालों के लिए? चार साल के लिए। कितनी देर के लिए? चार साल के लिए उनको, उनको क्या बना दिया गया? मेंबर बना दिया गया। ओके, चलिए, ये क्या हो गया? बंद हो रहा है, मुझे लगा कहीं और से आवाज आ रही। चलो एनीवे, नेक्स्ट देखिए हमारे पास क्या आ, अच्छा, ये पहली बार होगा, ये पहली बार होगा कि इंडिया के पास इसकी प्रेसिडेंसी आई है या इसकी चेयर आई है। This is the first time Indian person, कोई भी इंडियन पर्सन क्या कर रहा है, हेड कर रहा है किसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को, वो भी किस सेक्टर में? पोस्टल सेक्टर में। वो भी किस सेक्टर में? पोस्टल सेक्टर में। अब जैसे कि मैंने पहले बोला था एपीपीयू के और यूपीयू की अगर उसकी बात करें, अब एपीपीयू जैसे आप सभी को पता ही चल गया एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन है, ठीक है। वैसे ही अगर इसकी बात करें, ये क्या है? यूनियन यूनियन पोस्टल यूनियन है, सॉरी यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन है, यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन। अब दोनों में डिफरेंस क्या है? दोनों में डिफरेंस ये है, जो ये एशिया पैसिफिक है ये सिर्फ और सिर्फ रीजन के बेस पर का, का, काम करती है। ये जो यूनिवर्सल है ये किसके? ऑल ओवर ग्लोब काम करेगी। ये काम कर, काम कहां पर करेगी? ऑल ओवर ग्लोब ये काम करेगी, ठीक है। अब एपीपीयू की बात करें, एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन की बात करें, ये कब स्टार्ट हुई थी, ठीक है, और कितने मेंबर है इसमें? हाँ, मेंबर की बात करें इसमें कितने हैं? ऑलमोस्ट 32 मेंबर्स हैं। ये कब स्टार्ट हुई थी? 1962 में ये स्टार्ट हुई थी, ठीक है। कब स्टार्ट हुई थी? 1962 में ये स्टार्ट हुई थी, लेकिन जो कॉन्फ्रेंस हुई थी कब हुई थी? 1961 में कॉन्फ्रेंस हुई, उसके बाद ये स्टार्ट हुई थी, ठीक है। और कॉन्फ्रेंस कहां पर हुई थी? मनीला में। मनीला कहां है? फिलीपाइंस में। कहां पर है ये? फिलीपाइंस में है। ओके, इसकी जो वासेनार एग्रीमेंट, वासेनार एग्रीमेंट की बात करें कि जो भी मतलब चेयर करेगा एपीपीयू को, एपीपीयू को जो भी चेयर करेगा वो ये वासेनार एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग काम करेगा। वासेनार एग्रीमेंट क्या कहता है? ये एग्रीमेंट ये कहता है अगर आप इस चेयर पर बैठे हो तो आप एशियन के अकॉर्डिंग और यूनिवर्स के अकॉर्डिंग, यूनिवर्स तो नहीं बोलूँगा, मतलब ऐसे इंटरनेशनल बोल देता हूँ, ठीक है। अगर आप एपीपीयू की बात करो मतलब एशियन पैसिफिक रीजन पर फोकस करोगे, उसके साथ साथ आप इंटरनेशनल रीजन पर भी फोकस करोगे। अब दोनों चीजों पर किस चीज पर फोकस करना है, जो सिक्योरिटी है और स्टेबिलिटी, ये, ये दो चीजें इनके मेन पॉइंट है कि सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी, ये दोनों पॉइंट पर हमने फोकस करना है, दोनों पॉइंट पर ही हम क्या करेंगे, काम करेंगे, ठीक है, चाहे वो रीजनल हो चाहे इंटरनेशनल हो, security and stability. Members advance Wassenaar agreement, इनका गोल ये मेन गोल है जब इंडिया को प्रेसिडेंसी मिल चुकी है। Captain Shiva Chauhan become the first woman officer to be posted in world's highest battlefield Siachen. World की हाईएस्ट बैटलफील्ड में या बैटलफील्ड या ग्राउंड कह लो, ठीक है, कौन सा है, सियाचिन है। वहाँ पर एक सबसे पहली वुमेन कैप्टन है जो वो पोस्ट हुए हैं, उनका नाम क्या है, उनका नाम हमारे पास है शिवा चौहान। अब यहाँ पर क्या लिखा है, वर्ल्ड हाईएस्ट बैटलफील्ड। अगर हाईएस्ट की बात करें तो सी लेवल से कितना ऊपर, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 20,000 फीट। सी लेवल से 20,000 फीट की ऊंचाई पर ये हमारे पास, अ, अ, सियाचिन आ जाती है, एक बैटलफील्ड आ जाती है। अब सियाचिन बैटलफील्ड की बात करें, ये कौन से मतलब अगर रेंज, रेंजेस में आ जाते हैं, कौन सी माउंटेन रेंज आ जाते हैं, तो उसमें हमारे पास क्या आ गया, काराकोरम रेंजेस, काराकोरम रेंजेस, जहाँ पर ये मतलब सियाचिन आ जाती है, ठीक है, ये बैटलफील्ड आ जाती है। इसको मतलब सबसे बड़ा मतलब, अ, वर्ल्ड का हाईएस्ट मिलिट्री बैटल ग्राउंड भी बोला गया, बैटलफील्ड भी बोला गया, जो ऊपर लिखा ही हुआ है स्टेटमेंट में, ठीक है। अब वहाँ पर सबसे पहले जो हमारे पास फीमेल कैप्टन बने हैं, उन चीज पर, उन पर सबसे ज्यादा फोकस किया गया। अब ये जो इनकी यूनिट है, ठीक है, ये कैप्टन की जो ये यूनिट है सारी की सारी वैसे तो इंडियन आर्मी के अंदर आती है, लेकिन इस यूनिट का अलग नाम है, इस यूनिट का अलग नाम है, क्या है, फायर, ठीक है। फायर के साथ दूसरी चीज जिन्होंने जो जोड़ी है वो क्या है, fire and fury, fire and fury को, फायर एंड फ्यूरी को जो इनकी ये यूनिट है इसका नाम है, जिसको ये हेड कर रहे हैं। ये कितनी देर के लिए हेड करेंगे, ये 3 मंथ के लिए हेड करेंगे, 3 महीनों के लिए। 3 महीनों के बाद उनके बाद इनको फर्दर मतलब एक्सटेंशन दी जाएगी या नहीं दी जाएगी वो भी डिसाइड नहीं है, लेकिन अभी तक सिर्फ और सिर्फ 3 महीने का इनको टेन्योर मिला है, मतलब उतने टाइम के लिए ये वहाँ पर काम करेंगे।
हाँ हाँ, एक चीज और लिख देते हैं यहाँ पर कि अगर मैं बात करूँ, कहाँ गया, कैप्टन शिवा चौहान की। कैप्टन शिवा चौहान कहाँ के रहने वाले? ये राजस्थान के रहने वाले। कहाँ के? राजस्थान के रहने वाले। कहाँ चले गया? राजस्थान के। बाय प्रोफेशन ये क्या है? इंजीनियर हैं, ठीक है, सिविल इंजीनियरिंग की है इन्होंने, ठीक है। और कुछ इंपॉर्टेंट, हाँ, अगर फायर एंड फ्यूरी कॉ की बात करें तो ये जाना इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? लेह में इसका हेडक्वार्टर है। कहाँ पर है? लेह में हेडक्वार्टर। किसके अंडर आता है? इंडियन आर्मी, आर्मी के अंडर आता है, ठीक है। एक यूनिट को क्या बोला है, जो मतलब आ, बोला है उसको फायर एंड फ्यूरी को बोला जाता है, जो कौन से है, फोर्टीन्थ को भी बोल देते हैं, ठीक है, फोर्टीन्थ को भी बोल देते हैं। अब इनका जो मेन काम है, जो पाकिस्तान और चाइना का बॉर्डर है, उस चीज पर ये ज्यादातर तैनात रहते हैं, वहां पर ये डिप्लॉय किए जाते हैं, ठीक है। अगर फर्दर देखा जाए तो ग्लेशियर की वजह से ये थोड़ा मतलब अपना स्टेशन चेंज कर देते हैं, उधमपुर जो जम्मू एंड कश्मीर वहां पर आ जाते हैं, ठीक है। जब ज्यादा सर्दी हो जाती है तो थोड़ा सा स्टेशन चेंज कर दिया जाता है, ठीक है। बाकी उनकी लाइफ के बारे में बताया हुआ है कैप्टन शिवा चौहान के बारे में, थोड़ा बहुत रीड कर लेना। अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आ जाएगा, ठीक है। कुछ और वुमेन्स की बात कर लें जिन्होंने मतलब डिफेंस की फील्ड में कुछ अपना नाम काफी अच्छे से मतलब मेंटेन किया या बनाया है, ठीक है। उनमें से सबसे पहले हम उनकी बात करेंगे, वो तीन पायलट्स की बात करेंगे जो पहले फर्स्ट वुमेन वो फाइटर पायलट थे, first women fighter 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 pilot से उनकी बात करें, उनमें तीन नाम हमारे पास कौन से के, अवनी चतुर्वेदी, ठीक है, मोहाना सिंह एंड भावना कांत। ये तीन नाम वो है जिन्होंने सबसे पहले वुमेन, ठीक है, फाइटर पायलट्स बने। उसके बाद सेकंड नंबर पर हम बात करेंगे किसके, शिवानी सिंह की। वो का वो क्या रहे हैं, वो स्क्वाड्रन गोल्डन एरो के मतलब वो रहे हैं, मतलब रफाल चलाया जिन्होंने, ठीक है। Rafale of the first women fighter lieutenant है जो, ठीक है। किसकी बात कर रहा हूं, शिवानी सिंह की बात कर रहा हूं, ठीक है। ज्वाइन the squadron, इन्होंने ये एरो ऑफ रफाल ये ज्वाइन किया था, जो पहले क्या रहे थे, लेफ्टिनेंट रहे। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करें भावना कांत की, जो यहाँ पर आपको यहाँ पर भी नाम दिख रहा होगा, ठीक है। भावना कांत की बात करें तो रिपब्लिक डे पर क्या होती है, एक परेड होती है ना, तो रिपब्लिक डे पर भावना कांत ने क्या किया था, पायलट किया था, first women fighter pilot of the country, country के सबसे पहले रह गए जिन्होंने क्या किया था, जो टेबलर ऑफ एयरफोर्स में उसमें पार्टिसिपेट किया था, जो रिपब्लिक डे पर हुई थी। कहां पर हुई थी, रिपब्लिक रिपब्लिक डे में हुई थी, उसमें पार्टिसिपेट किया था। Next, mission nine to nine started by the election commission for more than 90% polling in Tripura.
अब त्रिपुरा की बात करें, अगर या तो आप ऐसे बोलो यूनियन गवर्नमेंट या बोलो सेंट्रल गवर्नमेंट, तो उनके द्वारा मेन फोकस किया जा रहा है किस पर? त्रिपुरा पर। त्रिपुरा पर क्यों फोकस किया जा रहा है? और ये मिशन नाइन टू नाइन है, इसका मतलब क्या है? जो मिशन नाइन टू नाइन है ये ये कहता है कि हम क्या करेंगे त्रिपुरा में ना, हमारा जो मेन फोकस है इलेक्शन कमीशन का कि 90 परसेंट से ज्यादा, 90 प्रतिशत से ज्यादा हमने क्या करनी है, इलेक्शन लेकर आनी है, मतलब पोलिंग डाटा हमारा इतना हो, ठीक है, मतलब 90 परसेंट से ज्यादा लोग वहां पर आके वोट करें, इनका जो मेन फोकस है। चलो वो तो ठीक है, 90 परसेंट हो गया, लेकिन ये नाइन टू नाइन क्या सिग्निफिकेंस कर रहा है, ये क्या बताता है? नाइनटी टू नाइन टू नाइन ये बताता है कि हम इतने पोलिंग बूथ लगाएंगे, इतने पोलिंग बूथ लगाएंगे, चाहे वो किसी तहसील में हो, चाहे किसी डिस्ट्रिक्ट में हो, चाहे किसी गांव में हो, चाहे किसी एरिया में हो, तो टोटल त्रिपुरा में कितने बनेंगे? नौ सौ उनतीस पोलिंग बूथ बनेंगे, जहां पर जाके आप वोट कर सकते हो, जहां पर जाके आप वोट कर सकते हो। उतने ज्यादा पोलिंग बूथ लगाने का इनका मेन पर्पस क्या था? ताकि 90 प्रतिशत से ज्यादा हमारे पास क्या आ जाए, वोटिंग आ जाए, ठीक है, लोगों को वोटिंग के लिए मोटिवेट करना, अवेयर करना, जो इनका मेन पॉइंट एक ये भी था। इसके साथ साथ एक और मिशन भी चला था, mission two nine to nine के साथ साथ एक और मिशन भी यहां पर शुरू हुआ है। उस मिशन का क्या नाम है? Mission zero poll violence. Mission zero poll violence. अब मिशन जीरो पोल वायलेंस क्या है कि जब भी यहां पर पोलिंग हो रही होगी या वोटिंग डल रही है तो वहां पर कोई भी वायलेंस ना हो, ना लड़ाई हो, ना झगड़े हो, ना दंगे हो, ना फसाद हो, ना कुछ ऐसा कुछ ना हो, सारा का सारा पीसफुल हो। इस चीज पर फोकस किया गया, इस चीज पर फोकस किया गया। ये क्या है हमारे पास? मिशन नाइन टू नाइन, जिसमें नौ सौ उनतीस पोलिंग स्टेशन लगेंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात कर लें, थोड़ा स्टैटिक कवर कर लें। अब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया क्या करता है, ये मतलब ये जो ये वोटिंग होती है वो वो चीजें मतलब कंट्रोल करता है, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ ऐसा नहीं है कि जो मतलब लिमिटेड है वो उतनी करता है। लोकसभा हो गया, राज्यसभा हो गया, स्टेट असेंबलीज हो गया, प्रेसिडेंट हो गया, वाइस प्रेसिडेंट हो गया, ये इन सब की जो ये इलेक्शन होती है उस टाइम जो वोटिंग होती है सारी की सारी कौन मेंटेन करता है? Election commission of India maintain करता है या इंडिया ऑर्गेनाइज करवाता है। और ये अगर देखा जाए हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग तो पार्ट कौन से पार्ट में आती है? पार्ट 15 में आती है ये, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को पार्ट 15 के अकॉर्डिंग अगर मैं चलूँ या आर्टिकल पर फोकस करूँ तो कौन से आर्टिकल पर हमारे पास आती है? 324 से लेके तीन सौ उनतीस आर्टिकल जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें आती है। इलेक्शन कमीशन कब फॉर्म हुई थी, कब आई थी ये पावर में, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, छब्बीस जनवरी 1950 में ये क्या बनी थी, एस्टेब्लिश हुई थी। 25 जनवरी, सॉरी मैंने 26 बोल दिया था, 25 जनवरी 1950 में ये क्या हुई थी, कॉन्स्टिट्यूशन ये पावर में आई थी, ठीक है। और ये इनका टेन्योर, पावर, फंक्शंस वो सब अलग की बात है, ठीक है। इसके हेडक्वार्टर की बात करें कहाँ पर है, दिल्ली में, ठीक है। या सेक्रेटरीट ऑफिस की बात करें वो कहाँ पर है, दिल्ली में इसका सेक्रेटरीट ऑफिस है। जो भी यहाँ पर इलेक्शन कमिश्नर बनेगा, ठीक है, या तो वो छह साल के पीरियड के लिए होगा या वो साठ साल सॉरी पैंसठ साल की उम्र तक का होगा। जो भी दोनों से पह, सबसे पहले आएगी उसके बाद वो क्या हो जाएगा, रिटायर हो जाएगा। उसके बाद वो क्या हो जाएगा, रिटायर हो जाएगा। अब सबसे पहला वर्ड जो एक बार बार यूज किया गया वो क्या है, इम्पीचमेंट, जिसका मतलब क्या है, किसी को भी किसी की पोस्ट से रिमूव कर देना, जो अभी तक यूज नहीं किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। तो मतलब इससे पहले नहीं यूज किया था, लेकिन अब थोड़ा यूज किया जाता है। अब करंट अगर देखा जाए तो हमारे चीफ इलेक्शन कमीशन की बात किया जाए तो वो हमारे पास कौन आ जाते हैं, राजीव कुमार आ जाते हैं, ठीक है। राजीव कुमार जो चीफ इलेक्शन कमीशन आ जाते हैं, ठीक है। आ, मिथिलेश ठाकुर जी की बात की गई है जो एक सिंगर है। मिथिलेश ठाकुर जी की क्यों बात की गई है, क्योंकि उनको क्या बनाया गया है, स्टेट आइकॉन बनाया गया। कौन सी स्टेट का, बिहार का। आ, ये स्टेट आइकन क्या काम करता है, स्टेट आइकन काम करता है ऐसे मतलब लोगों को अवेयर करने के लिए कि आपको वोटिंग करनी चाहिए, प्रमोट करने के लिए। ऐसे पहले भी इलेक्शन कमीशन ने किया था, किसको, पंकज त्रिपाठी जी को बनाया गया, ब्रांड आइकन बनाया गया था, उनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था ताकि वो प्रमोट करेंगे, ठीक है। तो ये स्टेट आइकन बने। Next, first green hydrogen blending project commission by NTPC. NTPC के द्वारा सबसे पहला इंडिया में, इंडिया में सबसे पहला जो हाइड्रोजन ब्लेंडिंग वो प्रोजेक्ट है उसको क्या किया गया, कमीशन किया गया। उसको क्या गया, कमीशन किया गया। कमीशन कहां पर किया गया? ऑल ओवर इंडिया। अगर मैं आपको गैस करने को भी बोलूं ना तो भी आप गैस सही कर लोगे। तो कहां पर कमीशन किया गया? गुजरात में कमीशन किया गया। गुजरात में कहां? तो मेरे पास क्या आ जाएगा, सूरत। गुजरात में कहां? सूरत। क्या यह जो कमीशन किया गया है सिर्फ और सिर्फ एनटीपीसी कर रही है? नहीं जी नहीं, सिर्फ एनटीपीसी तो कर रही है, एनटीपीसी के साथ एक जीजीएल भी है। इन दोनों ने मिलके, ये दोनों मिलके मतलब एज ए पार्टनर के तौर पे या ज्वाइंट वेंचर के तौर पे दोनों काम कर रहे हैं। अब जीजीएल क्या है? Gujarat gas limited. GGL क्या है? Gujarat gas limited. अब ये कमीशन होने के बाद जो इंडिया है, इंडिया उन कंट्रीज में आ गई है जिनके पास हाइड्रोजन ब्लेंडिंग प्रोजेक्ट है। ऐसी कुछ ही कंट्रीज हैं ऑल ओवर वर्ल्ड में, जैसे कि यूएस हो गया, जर्मनी हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, उसके बाद कौन सी आ रही है? इंडिया। मतलब ऐसी कुछ ही कंट्रीज हैं ऑल ओवर वर्ल्ड जिनके पास हाइड्रोजन ब्लेंडिंग प्रोजेक्ट है। अब ये प्रोजेक्ट शुरू होने के बाद इंडिया भी उनमें से एक आ चुका है। अब हाइड्रोजन क्या है, आज के टाइम में हाइड्रोजन को क्या माना जाता है कि, अ, सेंटर ऑफ द इकोनॉमी माना जाता है। ग्लोबल की बात करें, ग्लोबल हाइड्रोजन इकोनॉमी की बात करें तो हाइड्रोजन मतलब, अ, सेंटर माना जाता है कि हाइड्रोजन मतलब इ-, काफी ज्यादा इकोनॉमी है, मतलब किसी कंट्री की मतलब बढ़ा सकता है, मतलब अच्छे से कर सकता है, ठीक है, जिसकी वजह से इस पर बहुत ज्यादा फोकस किया जा रहा है। एनटीपीसी की बात करें, एनटीपीसी क्या है, कब बनी थी? एनटीपीसी 1975 से बनी थी, 1975 में बनी थी। इसके बाद करंट चेयरमैन की बात करें तो हमारे पास क्या है, गुरजोत सॉरी गुरदीप सिंह है। हेडक्वार्टर की बात करें, हेडक्वार्टर कहाँ है? दिल्ली में। एनटीपीसी को एक मतलब टाइटल भी दिया गया था 2010 में। 2010 में इनको कौन सा टाइटल दिया गया? महारत्ना का इनको टाइटल दिया गया था, महारत्ना कंपनी का। कब? 2010 में इनको ये टाइटल दिया गया था। अब ये पॉइंट भी सब, कहाँ, ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है कि इंडिया बोलो एनटीपीसी की का सबसे पहला, इंडिया की तरफ से एनटीपीसी का सबसे पहला pit head super thermal power क्या है, pit head super thermal power जो प्रोजेक्ट है वो कहां पर स्टार्ट किया गया था? यूपी में। कहां पर? यूपी में। कौन सी जगह यूपी में हमारे पास क्या आ गया? सिंगरौली। कौन सी? सिंगरौली यूपी में जगह है जहां पर यह शुरू किया गया था। ग्रीन हाइड्रोजन आपको बहुत बार पहले बता चुका हूं कि ग्रीन हाइड्रोजन क्या है, लेकिन फिर भी एक बार पढ़ लेना, गो थ्रू हो जाना। अब ये पॉइंट भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, India first pure green hydrogen pilot plant, pure green hydrogen pilot plant India का सबसे पहला कहां पर है? असम में। कहां पर है ये? असम में है। Jorhat pump station in Assam कब बना था? अप्रैल 2022 में, ठीक है, ऑलमोस्ट और ऑलमोस्ट इसको मतलब 8-9 महीने हो चुके हैं, ठीक है, तब ये बना था। First All India Annual Conference, uh, Conference of Ministry of State on Water, Water Vision 2047 held in Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी। कॉन्फ्रेंस किसके रिगार्डिंग थी? वाटर के रिगार्डिंग। वाटर विजन 2047 मतलब जब एक, अ, ऐसा करो, अ, अमृत काल पूरा हो जाएगा, काल से मतलब क्या है, एक स-, मतलब सौ, सौ साल पूरे हो जाएंगे, एक सेंचुरी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है, उस चीज पर फोकस किया गया। <clears throat> मध्य प्रदेश में कहा तो हमारे पास क्या आ जाएगा?
भोपाल में। कहा? भोपाल में। ये दो डे, दो दिनों की कॉन्फ्रेंस थी। इस कॉन्फ्रेंस में क्या हुआ था, पीएम मोदी की, मोदी जी के द्वारा कुछ चीजों पर फोकस करने की बात की गई थी। पीएम मोदी जी ने कुछ इनिशिएटिव दिया था, किसका? फाइव पीस का, जिस पर सारा का सारा काम किया जाएगा। सारे के सारे जितने भी स्टेक होल्डर हैं उनको बता दिया गया इस चीज पर हमने फोकस करना है, ताकि वाटर विजन एट रेट दो हज़ार सैंतालीस तक जो हमारा पानी है उस, उस पर हम फोकस कर सकें। अब ये फाइव पी है क्या? फाइव पी की बात करें उसमें हमारे पास क्या आ जाता है? Political will, public financing, partnership, public participation and सबसे लास्ट क्या है? परसुएशन। किसके लिए? ताकि जो सस्टेनेबिलिटी है वो बनी रहे। ये सारा किसके लिए हो रहा है? पानी के लिए। और जो ये कॉन्फ्रेंस थी इसको भी मतलब पानी वाली जो मतलब मिनिस्ट्री है वो भी करेगी, मतलब मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति उसके द्वारा ये मतलब ऑर्गेनाइज की गई थी। अब मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के मिनिस्टर कौन है, कौन हैंडल कर रहा है? तो हमारे पास क्या आ जाएगा? गजेंद्र सिंह शेखावत जो इसको हैंडल कर रहे हैं। ठीक है, तो ये सारे कुछ पॉइंट्स है जो पीएम जी के द्वारा दिए गए थे, जिस चीज पर हमने फोकस करना है, जिस चीज पर हमने फोकस करना है कि पॉलिटिकल अगर आपके पास विल है और पब्लिक की फाइनेंसिंग है, पब्लिक की सपोर्ट है, पब्लिक की पार्टनरशिप है, ठीक है, उसके बाद लास्ट हमारे और परसुएशन है, काम करने की मतलब इच्छा है, परसुएशन मतलब अपने आप को परस्यू करो भी, हाँ चलते रहो, तो हम क्या कर सकते हैं, सस्टेन कर सकते हैं इंडिया को पानी की तरफ से। ठीक है, ये इनका मेन मोटिव था। कुछ और बात आने वाले टाइम में कुछ और कॉन्फ्रेंस कॉन्फ्रेंस होगी जो सारी की सारी पानी के रिलेटेड होंगी। कुछ जो पांच यहां पर गिवन है, इतना डिटेल में हमें जाने की जरूरत नहीं है। Himachal Pradesh government started the chief minister Sukh Ashraya Sahayata Kosh. Sukh Ashraya Sahayata Kosh ये एक सीएम की स्कीम है जो हिमाचल प्रदेश के सीएम है जो सुखविंदर सिंह सुक्खू उनके द्वारा शुरू की गई है। अब इस स्कीम में क्या है? इस स्कीम में ऐसा है कि हिमाचल प्रदेश के जो सीएम है उनके द्वारा यह बोला गया है कि जितने भी कांग्रेस के एमएलए हैं, मिनिस्टर हैं, वो सारे के सारे क्या करेंगे कि उनकी जो सैलरी होगी, उनकी एक सैलरी की क्या करेंगे, वो डोनेशन करेंगे या फंड करेंगे। एक सैलरी की क्या करेंगे, फंडिंग करेंगे या डोनेशन करेंगे। अब कितने एमएलए हैं उसकी बात कर लें। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो हिमाचल प्रदेश की जो असेंबली है, हिमाचल असेंबली, उसमें टोटल कितनी सीट्स हैं? 68 सीट्स हैं। और कांग्रेस के बाद इस साल कितनी आई है? चालीस। कांग्रेस के पास इस साल कितनी आई है? चालीस। मतलब चालीस एमएलए हैं कांग्रेस के कहां पर? हिमाचल असेंबली में, हिमाचल असेंबली में। और जिसमें मतलब अगर देखा जाए सुखविंदर सिंह सुक्खू ये 10-11 दिसंबर को मतलब सीएम बने हैं, किसके? हिमाचल के सीएम बने। अब इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? इन्होंने सारे मतलब कांग्रेस के जितने एमएलए थे उनसे पैसे तो ले लिए, ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव इनका ये है कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक चीज पर फोकस करा, सिर्फ वुमेन्स पर ही फोकस किया, लेकिन वुमेन पर भी स्पेशल नीड दिखाई है इन्होंने। क्या है उन पर जिनको स्पेशली कुछ नीड की जरूरत है वुमेन्स पर, ठीक है, एजुकेशन के रिलेटेड, हायर एजुकेशन के रिलेटेड, सेफ्टी के रिलेटेड, शेल्टर के रिलेटेड, ठीक है, ये सारी चीजों पर क्या होगा, ये फंड से जो भी पैसा इकट्ठा होगा वो वहां पर एक्सपेंडिचर के लिए दिखाया जाएगा, मतलब वहां पर खर्च किया जाएगा, ठीक है। चाहे किसी ने कोई स्किल्स की बात हो या किसी और चीज की बात हो, हायर एजुकेशन की प्रोवाइड हो, need children and destitute women हो जाए, ठीक है, expenditure on skill development, higher education, तो यहां पर सारा का सारा पैसा स्पेंड किया जाएगा, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही मतलब कुछ पॉइंट्स हैं, इसके सिवा कुछ और भी पॉइंट्स हैं जहां पर मतलब पैसा लगा सकते हैं, वो डिपेंड करता है, ठीक है। जैसे living in child care institution, जो चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन होती है जो बच्चों को संभालती है, ठीक है, all children under forest care, जो फॉरेस्ट केयर के अंदर होते हैं मतलब अनाथ बच्चे होते हैं, ठीक है, उन पर फोकस किया जाएगा। लिविंग इन नारी सेवा सदन, जो नारी सेवा सदन में वुमेन्स रहती है उन पर, शक्ति सदन जब वहां पर रहती है, ओल्ड एज होम हो गया, ये सारे मतलब कुछ ऐसी जगह हैं जहां पर ये मतलब क्या, क्या करेंगे, जो भी फंड इकट्ठा होगा वो सारी की सारी लगाएंगे। लेकिन एक चीज पर यहां पर ध्यान देने वाली बात है कि जो भी पैसा होगा वो कोई भी मतलब आम जनता से नहीं ले रहे, जो भी पैसा है वो आम जनता से नहीं ले रहे, जो सरकार में बैठे एमएलए से हैं उनसे ही लिया जा रहा है, वो भी सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस वालों से। ऐसा नहीं है कि बीजेपी और अगर आपका एक अधा आया है, ठीक है, वहां की बात करेंगे तो मतलब उनसे नहीं है, सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस की। और ना मतलब आम जनता को मतलब उन्होंने देखा भी नहीं है कि आम जनता से हम पैसा लेंगे फिर आम जनता पर स्पेंड करेंगे, ठीक है। तो ये कुछ एक इंटरेस्टिंग चीज है इनकी, देखते हैं क्या रिजल्ट निकल के आता है फ्यूचर में। चलिए, China become the first country in Asia, इसमें एशिया में सबसे पहले बन, बन, कंट्री बन चुकी है जिन्होंने हाइड्रोजन पावर ट्रेन शुरू की है। हाइड्रोजन पावर ट्रेन शुरू की है, वो एशिया में सबसे पहली कंट्री बन चुकी है, कौन सी? चाइना, ठीक है। लेकिन अगर वर्ल्ड की बात करें, वर्ल्ड में सबसे पहली कौन सी है, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, जर्मनी है वर्ल्ड में सबसे पहली। जर्मनी ने कब किया था ये, मतलब अगस्त के अराउंड टाइम पीरियड था 2022 के, ठीक है, जब इन्होंने ये लॉन्च कर दी गई थी, ठीक है।
अब जो जर्मनी के द्वारा की गई है और जो चाइना के द्वारा की गई है कुछ डिफरेंस है, लेकिन पहला चाइना के बारे में थोड़ी सी बात कर लें, ठीक है। जो चाइना की ये ट्रेन बनाई गई है, ठीक है, ये अ, मतलब एक कंपनी के द्वारा फॉर्म किया गया, जिसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया, जिसके द्वारा ये बनाई गई है, उसका नाम क्या है? C R R C corporation. C R R C corporation एक कंपनी है जिसके द्वारा ये चाइना वाली ये ट्रेन्स बनाई गई हैं, लिखा ही हुआ था यहाँ पर, चलो ठीक है, जिनके द्वारा ये ट्रेन बनाई गई। अब जो ये ट्रेन है चाइना की, इन्होंने क्या बोला है, ये ट्रेन है ये 600 किलोमीटर तक ट्रेवल कर सकती है, उसके बाद इसको रिफिल करने की जरूरत पड़ेगी, मतलब हाइड्रोजन रिफिल करनी पड़ेगी 600 किलोमीटर। अब जो 600 किलोमीटर चल सकती है कितनी स्पीड पर, 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर यह चल सकती है, 160 किलोमीटर पर आवर की ये स्पीड पर चल सकती है। ये चाइना की बात करें हम, लेकिन अगर हम फोकस करें थोड़ा जर्मनी की, इससे पहले भी ट्रेन आई थी तो जर्मनी वालों ने क्या बोला था, जर्मनी वालों ने यह बोला था कि जर्मनी की जो ट्रेन है वो 1175 किलोमीटर तक ट्रैवल कर सकती है, उसके बाद उसको रिफिल करने की जरूरत पड़ेगी, उसके बाद उसको रिफिल करने की जरूरत पड़ेगी, 1175 किलोमीटर तक वो चल सकती है, इतना बोला था, मतलब 1000 किलोमीटर से तो ज्यादा ही बोला था, ठीक है। ये सारा का सारा काम हो क्यों रहा है, इसके पीछे रीजन क्या है, इसके पीछे सारा का सारा रीजन क्या है, CO2, जो नेट जीरो कार्बन एमिशन है उसको अटेन करने की कोशिश की जा रही है वर्ल्ड में सबसे जल्दी सबसे फास्ट, ताकि कार्बन एमिशन कम हो, ग्लोबल वार्मिंग पर इफेक्ट कम पड़े, जो क्लाइमेट हमारा चेंज हो रहा है बहुत, अ, जल्दी से उसको मतलब कंट्रोल किया जाए, जितना हम कर सकते हैं उतना ज़्यादा ये फोकस कर रहे हैं। अ, reduce carbon dioxide emission by 10 tons per year, जितना डीजल मतलब ज्यादा करता था, ये कैसे साल का 10 टन पर ईयर हम क्या कर सकते हैं, कार्बन एमिशन कम कर सकते हैं एक साल का, एक साल का, एक ट्रेन से। सोचो अगर ये सारी ऑल ओवर वर्ल्ड हो जाए तो कितना इफेक्ट पड़ेगा, कितनी चेंजेस आ जाएंगी, है ना। अब इंडिया की तरफ से भी ये, अ, मतलब तय किया गया था कि इंडिया भी क्या करेगी, इंडिया भी हाइड्रोजन ट्रेन बनाएगी। लेकिन इंडिया वालों ने ये बुलाया, बनाया, बोला है कि जो हम हाइड्रोजन ट्रेन बनाएंगे वो हम ही बनाएंगे, हम मतलब बाहर से नहीं लेंगे, ना किसी की हेल्प लेंगे। मतलब क्या होगी, इंडिजिनियस होगी, कंप्लीटली इंडिजिनियस। इंडिजिनियस मतलब आत्मनिर्भर की बात हो रही है, जहां पर किसकी बात हो रही है, आत्मनिर्भर की बात हो रही है। और इंडिया वालों ने तो ये भी बोल दिया कि जो हम ट्रेन बनाएंगे उसका रूट क्या होगा, सबसे पहली जो ट्रेन चलेगी वो ऑलमोस्ट 90 किलोमीटर का जो डिस्टेंस होगी वो तय करेगी। कितना, 90 किलोमीटर का डिस्टेंस तय करेगी।
कहां से कहां जाएगी? तो हरियाणा की दो जगह, सोनीपत से लेके जींद। कहां पर? सोनीपत से लेके जींद, जो कहां की हरियाणा की जगहें हैं, वहां पर सबसे पहली हाइड्रोजन ट्रेन चलेगी इंडिया की। ये सारा का सारा प्रोजेक्ट किसके अंडर आ रहा है? Under national hydrogen energy mission के अंडर आ रहा है सारा का सारा प्रोजेक्ट, ठीक है। इनका जो मेन फोकस यही है, टारगेट यही है कि हमने क्या करना है, नेट जीरो कार्बन एमिट बनना है, ठीक है। कब? 2030 के फाइनेंशियल ईयर में उस चीज पर यह फोकस करें। अब हाइड्रोजन फ्यूल सेल पर कुछ बात की हुई है, ये थोड़ा थ्योरेटिकल आप पोर्शन रीड कर सकते हो, आपके लिए ऐड किया गया है। Next, defence minister Rajnath Singh inaugurate Siyom bridge in Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh में क्या है, एक सयोम ब्रिज है जिसको इनोग्रेट किया गया किसके द्वारा? जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह, उनके द्वारा। अब इस ब्रिज की खासियत क्या है? इस ब्रिज की खासियत क्या है? पहली तो एक चीज के जो ये ब्रिज बनाया गया किसके द्वारा बनाया गया? ब्रो के द्वारा बनाया गया, बी आर ओ के, बी आर ओ के द्वारा ये सारा का सारा ब्रिज है जो कंस्ट्रक्ट किया गया। चलो ठीक है। उसके बाद जब ये ब्रिज कंस्ट्रक्ट हो रहा है उससे क्या होगा, इंडियन आर्मी को काफी हेल्प मिल रही है, इंडियन आर्मी को काफी हेल्प मिल रही है। इंडियन आर्मी को इतनी हेल्प क्यों मिल रही है? क्योंकि मतलब लद्दाख से लेके, हम्म, लद्दाख, जम्मू एंड कश्मीर ले लेता हूं, जम्मू एंड कश्मीर से लेके ईस्ट तक के जो रीजन है, कहां तक के, ईस्ट तक के जो रीजन है वहां पर मतलब सीधी कनेक्टिविटी बन रही है। मतलब इंडियन आर्मी कोई भी अपना सामान इजी से भेज सकती है, इजी से भेज सकती है। दूसरी चीज, दूसरी चीज इसमें ये है कि जो, अ, हमारा एलएसी है, LAC line of actual control, ठीक है, उसके पैरेलल चल रही है ये रोड, ये सारी की सारी रोड उसके पैरेलल चल रही है, ठीक है। मतलब लद्दाख से लेके अरुणाचल प्रदेश का जो रास्ता है वो सारा का सारा ऑलमोस्ट एलएसी के पैरेलल है, एलएसी के साथ साथ चल रहा है, जिस पर मतलब एलओसी पर भी प्रॉपर नजर बनती रहे। अब जब ये चीज इनोग्रेट की गई थी राजनाथ सिंह जी के द्वारा, तो सिर्फ यही नहीं किया गया था, कुछ और भी चीजें थी जो इनके द्वारा इनोग्रेट की गई थी। मतलब, अ, 21 और ऐसे प्रोजेक्ट थे, 21 और ऐसे प्रोजेक्ट थे जो इनोग्रेट किए गए थे, ठीक है। उनको आप ऐसे भी बोल सकते हो कि वो मतलब, अ, वर्चुअली इनोग्रेट किए गए थे। तो वो जो प्रोजेक्ट थे वो कहां कहां इनोग्रेट किए गए थे, उसमें सिक्किम आ जाएगा, जम्मू एंड कश्मीर आ गया, राजस्थान आ जाएगा, पंजाब आ गया, ठीक है, अ, उत्तराखंड आ गया, लद्दाख आ गया, वो जम्मू एंड कश्मीर में भी आ गया। ऐसे कुछ जगह हैं जहां पर किया गया। अब ये सारी जगह पर आप थोड़ा सा फोकस कर लो, अगेन एलओसी के आसपास ही है, तो एलओ, सॉरी, एलएसी, एलएसी के आसपास ही, तो एलएसी पर सबसे ज्यादा फोकस करने के लिए, सबसे ज्यादा मूवमेंट करने के लिए इस चीज पर फोकस किया गया।
अब एक चीज कर लेते हैं थोड़ी सी, ये जो ब्रिज है यहाँ से लेके यहाँ तक, ये ब्रिज की अगर मैं मीटर लॉन्ग देखा जाऊँ कितना लंबा है, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, हंड्रेड मीटर, सौ मीटर लंबा ये ब्रिज है जो ये बना हुआ है, ठीक है। और इसमें हमें ज़्यादा डीपली कुछ देखने की जरूरत नहीं है। कंप्लीटेड हो गया, ये हो गया, ये बता दिया था आपको, ब्रिज के बारे में बता दिया, ठीक है। आ, कुछ बहुत सारी रोड्स बन रही है, टनल्स बन रही है, ब्रिज बन रहे हैं, मिलिट्री बेसिस हो गया, परमानेंट मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, हेलीपैड हो गया, एयरफील्ड्स हो गया। ये कुछ वो चीजें हैं जो इनोग्रेट की गई थी राजनाथ सिंह जी के द्वारा। ये कुछ ओवली चीजें हैं जो इनोग्रेट की गई थी। नेक्स्ट देखिए हमारे पास क्या है, Gaan Ngai festival celebrated by the Zeliangrong community. कहां की? मणिपुर की। मणिपुर की एक कम्युनिटी के द्वारा एक फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जा रहा है। उस फेस्टिवल की बात करें उसका नाम क्या है, गान नगाई। सर एग्जाम होने में अभी सिक्स मंथ तो होंगे APFC के। नोटिफिकेशन के बाद एटलीस्ट थ्री मंथ, मैं थ्री मंथ मान के चलूंगा, काउंट करूंगा, ठीक है। आ, बाकी मतलब UPSC की मर्जी है, पहले भी ले सकता है, ठीक है। तो हमारा फोकस रहेगा कि हाँ वैसे तो सिक्स मंथ जनरली पीरियड इतना ही रहता है, लेकिन थ्री कोश तैयारी आप अभी से अपनी इतनी रख कर लो, ठीक है, कि अगर आगे टाइम भी कम मिले तो भी चलेगा। वैसे जनरली सिक्स मंथ तो होते ही हैं, ठीक है। गंगा सॉरी गान नगाई फेस्टिवल की बात करें, ये मणिपुर की जो एक कम्युनिटी है कौन सी, जेलियांगरोंग, उनके द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है। क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? तो दो चीजों पर फोकस किया जाता है। एक तो क्या हो गया, न्यू ईयर की सेलिब्रेशन हो जाती है, न्यू ईयर की सेलिब्रेशन हो जाती है। दूसरी क्या है, एक फेस्टिवल ऑफ क्रॉप्स, कि इस टाइम पीरियड में यहां पर क्या होती है, जो फसल होती है उनकी कटाई हो जाती है, ठीक है। तो जो मतलब फसल बच जाती है, मतलब जो ग्रेन्स होते हैं, गेहूं, चाहे गेहूं कह लो चाहे कुछ भी कह लो, ठीक है, गेहूं तो नहीं होता इस टाइम, ठीक है, चावल होंगे मोस्टली, ठीक है। तो उसको मतलब संभाल के रखा जाता है, फूड ग्रेन्स जो भी मतलब इन्होंने जो भी लगाया, ठीक है, चलो वो छोड़ देते हैं, ठीक है, उसको संभाल के रखा जाता है। और उसके साथ साथ ये क्या करते हैं, मतलब पूजा करते हैं किसकी, भगवान की, कि उन्होंने मतलब आ, सब कुछ अच्छे से किया कम्युनिटी के लिए, ठीक है, हमारी जो फसल थी वो सही हुई है, ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग ये पूजा भी करते हैं। लेकिन जो ये न्यू ईयर की सेलिब्रेशन करते हैं, न्यू ईयर की सेलिब्रेशन ये कब करते हैं, नवंबर, मोस्टली नवंबर और दिसंबर के टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग करते हैं। नवंबर और दिसंबर के टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए, ऐसा कौन सा कैलेंडर है जिसके अकॉर्डिंग ये काम करते हैं, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, जॉर्जियन कैलेंडर।
G E O G O Gregorian calendar, उसके अकॉर्डिंग ये सेलिब्रेशन करते हैं, ठीक है। अब इनका जो फेस्टिवल है गान नगाई, इस फेस्टिवल को थोड़े से अलग नाम से भी प्रोनाउंस किया जाता है, जैसे कि चक्कन गान नगाई, ठीक है। जिस मंथ में सेलिब्रेट किया जाता है उसको भी गान बू बोला जाता है, जिस मंथ में भी सेलिब्रेट हो रहा है, नवंबर या दिसंबर दोनों में किसी एक महीने में ये सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। वो अकॉर्डिंग टू ये ग्रेगोरियन कैलेंडर के अकॉर्डिंग हो रहा है, ठीक है। पूजा करते हैं, ठीक है, मतलब बोन फायर करते हैं, ठीक है, मतलब आग लगाते हैं, उसके साथ पूजा करते हैं रिचुअल्स की, एंसेस्टर्स की, अपने जो बुजुर्ग हैं उनकी ये पूजा करते हैं सारी की सारी। ये आपको बता दिया। नेक्स्ट जागा मिशन, उड़ीसा की बात करें, उड़ीसा की, अब एक जागा मिशन है, उसमें कुछ अच्छा किया उड़ीसा ने, जिसकी वजह से उड़ीसा को क्या मिला, अवार्ड मिला। जो अवार्ड मिला किसके द्वारा मिला गया, यूएन हेरिटेज के द्वारा, वर्ल्ड हेरिटेज अवार्ड्स, ठीक है, UN habitat world heritage awards उनके द्वारा अवार्ड दिया गया किसको, उड़ीसा को। क्यों? उसने जागा मिशन में अच्छा काम किया है। और जो ये अवार्ड मिला है उड़ीसा को इस बार, वो मिला है दूसरा अवार्ड मिला है। कौन सा अवार्ड मिला है इस बार? दूसरा अवार्ड मिला है, मतलब इससे पहले पहला भी अवार्ड मिल चुका होगा। जो दूसरा अवार्ड मिला है कौन से ईयर में मिला था? 2023 में मिला था। कब मिला था? 2023 में मिला था। अब ये जागा मिशन की बात करें, उड़ीसा ने जागा मिशन की कब शुरुआत की थी? 2018 में जागा मिशन की शुरुआत की थी। 2018 में जागा मिशन शुरू किया था उड़ीसा ने, और 2019 में जाकर 2019 में जाके यूएन हैबिटेट की तरफ से सॉरी यूएन हैबिटेट की तरफ से वर्ल्ड हैबिटेट का अवार्ड दिया गया था किसको? उड़ीसा को सबसे पहली बार। और दूसरे बार कब मिला? 2023 में मिला। दूसरी बार कब मिला? 2023 में मिला। अब ये जागा मिशन है क्या? जागा मिशन ये है, उड़ीसा का एक प्लान है। उड़ीसा क्या चाहती है? इंडिया की सबसे पहला स्टेट बनना चाहती है, इंडिया की सबसे पहली स्टेट बनना चाहती है। किसके? वो चीज जागा मिशन के अंडर आ रही है। जागा मिशन इनका क्या है कि जितने भी स्लम एरियाज हैं उनको कन्वर्ट किया जाए, डेवलप किया गया जाए, अपग्रेड किया जाए, ये सारा काम। उड़ीसा क्या कहती है? वो ये कहती है कि इंडिया की मैं सबसे पहली स्टेट बनना चाहती हूं जिसमें स्लम है ही नहीं, slum free state of India ये बनना चाहती है कौन सी? उड़ीसा। ये क्या है उनका, मतलब एक मिशन है, ठीक है, उड़ीसा का, ठीक है, जिसकी वजह से जागा मिशन के अंडर दूसरी बार यूएन हैबिटेट की तरफ से वर्ल्ड हैबिटेट का अवार्ड मिला गया, मिल, मिला है किसको? उड़ीसा को मिला है।
अब ये सारा का सारा क्यों हो रहा है? क्योंकि जो उड़ीसा है वो फाइव टी के अकॉर्डिंग काम करती है। किसके? फाइव टी के अकॉर्डिंग काम कर रही है। अब फाइव टी में मतलब पाँच टी की बात हो रही है। पाँच टी कौन कौन से? उसमें सबसे पहले हमारे पास क्या गया? Transparency, team work, technology, transformation और एक और हो जाता था टाइम। टाइम, ये फाइव टी है जिस पर ये काम कर रही है उड़ीसा, ठीक है। Transparency, technology, team work, time and transformation, ठीक है, ये इनिशिएटिव है उड़ीसा का, ठीक है। और भी कुछ ऐसे मतलब प्रोग्राम्स होंगे जहाँ पर आपको सेम इनिशिएटिव देखने को मिलेगा, ठीक है। स्लम फ्री बनाना है, ठीक है, ये इतना उन्होंने कन्वर्ट कर लिया, इतना करेंगे, ठीक है। हाँ, 2019 में उनको सबसे पहला प्राइज मिलेगा। ऑलमोस्ट आपको सारा कुछ इसमें बता दिया गया है। जागा मिशन कब स्टार्ट हुआ था? जागा मिशन स्कीम, ठीक है, तो उड़ीसा में 2017 में एक एक्ट था, कौन से एक्ट की बात है? Orissa land rights for slum dweller dwellers act 2007। 2017 का एक एक्ट है जिसके द्वारा ये जागा मिशन कब स्टार्ट हुआ था? 2018 में जाके स्टार्ट हुआ, जिसके में क्या था कि स्लम में जितने भी एरियाज है, जितने भी लोग हैं, उनकी सिक्योरिटी होगी, उनकी सिक्योरिटी होगी, वो सारा का सारा मतलब इनको देखकर काम किया जाएगा। World sorry UN habitat world heritage habitat awards क्या है, कब शुरू हुए थे? 1985 में, 1985 में ये शुरू किए गए थे। ये अवार्ड्स क्यों दिए जाते हैं, किसको दिए जाते हैं? ये अवार्ड्स की बात की जाए उनको दिए जाते हैं मतलब जो मतलब अच्छे से मतलब प्रैक्टिस कर रहे हैं, काम कर रहे हैं रहने सहने में, ठीक है, कुछ अच्छा काम कर रहे हैं, इनोवेशन कर रहे हैं, ठीक है, कुछ भी प्रोजेक्ट आ इनिशिएटिव आगे, वो सारे अगर कोई कर रहा है अच्छा ऑल ओवर वर्ल्ड, तो उनको ये अवार्ड दिए जाते हैं। ऐसे ही वर्ल्ड हैबिटेट डे आ जाता है। वर्ल्ड हैबिटेट डे भी 1985 में 1985 में शुरू किया गया था। वर्ल्ड हैबिटेट डे कब कब मनाया जाता है? तो ये अक्टूबर के महीने मनाया जाता है। इसकी कोई परमानेंट डे नहीं है, हर साल इसकी डेट चेंज होती रहती है। लेकिन आपने कैसे याद रखना है कि हर साल अक्टूबर के महीने में जो सबसे पहला मंडे आएगा उस दिन मनाया जाता है, फर्स्ट मंडे ऑफ अक्टूबर, उस दिन ये मनाया जाता है। इस साल वर्ल्ड हैबिटेट की थीम भी रही थी। थीम क्या थी? शेल्टर इज माय राइट, के शेल्टर मेरा क्या है, राइट है, जन्मसिद्ध अधिकार है। वो इसकी क्या थी, थीम थी। PM Modi Manohar airport gift for Goa. अब पीछे जे हम सबने एक न्यूज पढ़ी थी जिसमें क्या था कि गोवा में एक एयरपोर्ट था जी आई ए मोपा, कहां पर? गोवा में।
ठीक है, जो इनोग्रेट किया गया था। अब जीआईए क्या नाम था उस एयरपोर्ट का, क्या नाम था? ग्रीनफील्ड इंटरनेशनल एयरपोर्ट। कहां पर? मोपा में। मोपा कहां पर है? गोवा में। उसका नाम चेंज कर दिया गया। नाम चेंज करके क्या कर दिया गया? एमआईए कर दिया गया। एमआईए मोपा गोवा ये कर दिया गया। अब एमआईए का मतलब क्या है? एमआईए है मनोहर इंटरनेशनल एयरपोर्ट। अब मनोहर नाम क्यों रखा गया? अब गोवा के फॉर्मर सीएम थे, गोवा के जो पहले सीएम रह चुके हैं जिनका देहांत हो चुका था, उनकी मतलब श्रद्धांजलि देने के लिए, उनको राज रखने, रखने, रखने के लिए गोवा को गिफ्ट दिया गया पीएम मोदी जी की तरफ से कि उसका नाम क्या रखा, मनोहर पारिकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट कर दिया गया। किसके? ग्रीन फील्ड इंटरनेशनल एयरपोर्ट से चेंज करके MIA Manohar international airport भी कह सकते हो, मनोहर पारिकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी कह सकते हो, ठीक है। और इसमें कुछ नहीं है, ठीक है, बस यही है। मनोहर पारिकर की लाइफ के बारे में कुछ पॉइंट्स हैं, आप नोट कर लेना और पढ़ लेना थोड़े बहुत। चलिए, दैट्स ऑल फॉर टुडे, आज के लिए इतना बहुत है, ठीक है। अब जो हमारे सेशन होंगे, क्लासेस होंगी, रेगुलर रहेंगी, ठीक है। जो हमारे पीछे कुछ क्लासेस नहीं लगी उनको वो भी कवर किया जाएगा, साथ में साथ जो हमारा रेगुलर करंट चल रहा है वो भी हम कवर करते जाएंगे, ठीक है। जल्दी हम वापस ट्रैक पर आ जाएंगे, बस एक दो दिनों की बात है, उसके बाद डेली के डेली हमारे रेगुलर Current Affairs चलते रहेंगे। चलिए जी, और इसकी जो पीडीएफ है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल पर अगर आपको नहीं पता तो Success Tree Online हमारे टेलीग्राम का चैनल है। आ, नीचे डिस्क्रिप्शन के, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी होगा, वहां पर आप डायरेक्ट क्लिक करके आप ओपन भी कर सकते हो। वहां पर आपको नोट्स की पीडीएफ भी मिलती रहेगी, कोई नई नोटिफिकेशन है एग्जाम की उसके बारे में पता चल जाएगा, कोई इंफॉर्मेशन आई है वो भी आपको सारा कुछ पता चलेगा, और मतलब जो भी नोट्स है वहां पर आपको प्रोवाइड मिलते रहते हैं ताकि आपकी स्टडी कंटिन्यू चलती रहे, आप पढ़ते रहो, आपकी स्टडी में कोई भी बाधा ना आए। चलिए जी, that's all for today, take care, bye bye, see you and जय हिंद।